पुरे देश्वासियों को आसकर कमजोर वर्गों के लोगों को ये अवगत कराना चाहती हूँ कि इसमें कोई संदे नहीं है कि केंदर में सत्ता वे विपक्ष दुआरा अब संसद के अंदर वे बाहर भी सविधान की कापी दिखाने की होड में ये लोग सभी एकी थैली के च की सोच भी लगभग एक जैसे ही लग रही है और इन दोनों ने अंदर-अंदर मिलकर अब इस सविधान को पुंजी वादी समाज पुंजी वादी सविधान बना दिया है अनेको संसोदोनों के जरिए अमेंडमेंट के जरिए इसे काफी हद तक जातिवादी संप्रदाय का पुंजी वादी सविधान बना दिया है और इन दोनों की अंदरोनी मिली भगत होने की बात यानि कि सत्ता और विपक्ष की मैं अंदरोनी मिली भगत होने की बात इसलिए कह रही हूं क्योंकि इन दोनों की वे अन्य पाटियों की भी यानि कि कांग्रेस खासकर कांग्रेस और बीजेपी इन दोनों की वे अन्य और पाटियों की भी जिन जिन राजियों में सरकारे चल रही हैं तो वे सबी राज्ये सरकारे वहां के लोगों की खास कर गरीबी, बेरोजगारी वे महंगाई आदिक को दूर करने में बुरी तरह से विफल हो गई हैं और अब उन पर से जनता का ध्यान बाटने के लिए इन दोनों की अर्था सत्तावय विपक्ष की अंद्रूनी मिली भगत से ही जबर्दस्ति सविधान बचाने का नाटक किया जा रहा है जिससे देश की जनता को जरूर साबधान रहना है और अब ये लोग अपने अपने राजनितिक स्वार्थ में यानि की सत्ता और विपक्ष कि ये लोग अपने अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए यहां यहां इस भारते सविधान के साथ ये भारते से साथ जो खिलवार कर रहे हैं ये कताई भी उचित नहीं है जबकि इन दोनों ने अर्थात सत्ता वै विपक्ष ने अब तक अंदर अंदर मिलकर सविधा साब डाक्टर भींग राव अम्बेडगर की मंसा वाला समता मुलक धर्म निर्पेख्ष एबं बहुजन हिताय वाला सविधान नहीं रहे हैं पूंजी वादी सविधानी बनकर रह गया है साती अब सत्ता वै विपक्ष के जाती वादी मांग खास कर शिक्षा अब हम सरकारी नोक्रियों आदी में इने बाबा साब की बदोलत से मिले अरक्षन को खतम करना चाहते हैं या फिर इस पार्टिया इसका पूरा लाब यहां ये सभी पार्टिया इसका पूरा लाब इने नहीं देना चाहते हैं इसलिए अब सविधान को बचाने के नाम पर वे इसकी आड में सत्ता वे विपक्ष दुवारा जो जाती वादी संप्रदाइक एबम पूंजी वादी राजनिती की जा रही है तो उससे इन वर्गों के लोगों को कतेई भी लाब मिलने वाला नहीं है और ये बात भी सर्विधित है कि संदर में खासकर कांग्रेस वे बीजेपी लोगों ने अंदर अंदर मिलकर यहां ती पिछड़ों के आरक्षन को लेकर आई मंडल कमिशन की रुपोर्ट को भी पिशरी बीपी सिंग की बनी केंद्रिय सरकार में इसके लागू होने पर भी तब फिर इने कांग्रेस एंड बीजेपी एंड कंपनी के लोगों ने अर्थात इन दोनों पाटियों ने पूरे देश में इसका परदे के पीछे से काफी डटकर विरूद भी कराया था और इसको लेकर पूरे देश में जबरदस्त अंधूलन वे तोड़ फोड आदी भी खूब करायी गई थी ये सब किसी से छिपा नहीं है और इनी दोनों पार्टियों ने मिलकर आगे केंद्र में रही कांग्रेसी सरकार के समय में फिर संसद में समाजवादी पार्टी को आ इसपी के अतिसंगर्ष के बाद लाए गए सम्बंदित संसोधन बिल को भी पास नहीं होने दिया था जो अभी भी लटका पड़ा है यूपी में सप्पा सरकार ने तो ऐसी वे ऐस्टी का पदोंती में आरक्षन ही खतम कर दिया था ऐसे में सत्ता वे विपक्ष ये दोनों मिलकर सविधान को बचा नहीं रहे हैं बलकि इसकी आड में ये लोग केवल अपना राजनीतिक स्वार्थ सिद कर रहे हैं ठैसत्ता हो या विपक्ष हो और ये दोनों अंदर अंदर मिलकर सविधान में बाबा साब के अथक पर्यासों से खास कर एस्टी एस्टी वे ओबीसी वर्गों को मिले आरक्षन को भी खतम करना चाहते हैं या फिर इससे निश्प्रभाभी बना देना चाहते हैं और तभी ये लोग पूरे देश में यही में काहार पर कर दो